I T I थाने में मामले का खुलासा करते हुए अनुषा बडोला ने बताया कि छब्बीस अगस्त को पुलिस को खड़गपुर देवीपुरा के पास एक युवक का शव मिलने की सूचना मिली, जिसके बाद मृतक की पहचान आवास विकास निवासी शशांक डोभाल के रूप में हुई। इसके साथ ही उसे पकड़ने के लिए पुलिस की एक गाड़ी भी रवाना हो गई। मृतक के पिता कृष्ण कुमार ने अज्ञात लोगों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज कराया। पुलिस ने बताया कि मृतक शशांक के दोस्तों से उसका लेन देन था। उधार की रकम नहीं देने के चलते दोनों दोस्तों ने शशांक के साथ मारपीट कर उसे एक खाली प्लॉट में फेंक दिया। घटना को अंजाम देने के बाद दोनों आरोपी कार से वापस लेने जाने लगे, लेकिन कार मिट्टी में धंस गई। बता दें कि पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है। काशीपुर से अतुल तिवारी की रिपोर्ट।
देखिए, छब्बीस को हमें सूचना प्राप्त हुई एक सौ बारह के माध्यम से कि एक डेड बॉडी और एक लावारिस वाहन शमशान घाट I T I थाना क्षेत्र में मिला है। जब शिनाख्त की गई बॉडी की तो ये पता चला एक शशांक डोभाल है जो I T I थाना क्षेत्र में ही निवासरत है, उसकी डेड बॉडी थी ये। उसके बाद इसके फादर के द्वारा सत्ताईस को एक अज्ञात में तहरीरी सूचना दी गई कि कहीं ना कहीं मुझे ये शक है कि मेरे बेटे को मार दिया गया है। पूरा सी सी टी वी कैमरा खंगालने के बाद उसके अलावा जो घटना स्थल पर एक लावारिस वाहन खड़ा था उसकी पूरी रिकॉर्ड, पूरा रिकॉर्ड्स निकालने के बाद ये पता चला कि कहीं ना कहीं जो शशांक डोभाल था इसका दो लड़कों के साथ कहीं ना कहीं विवाद था। जो दोनों लड़के थे, दोनों जो है वो I T I थाना क्षेत्र के ही हैं, एक है शिखर सक्सेना और एक है दीपक यादव। तो इन तीनों का कोई ना कोई विवाद था, पैसे का लेन देन का भी मैटर था, जिसके तहत इन दोनों ने उसे वहां जाके शमशान घाट में फेंक दिया था, जिसकी वजह से वो ड्राउन होके लड़का जो था वो मर गया था। तो दोनों को अब इन्वेस्टिगेशन में हमने अच्छे से बहुत सी सी टी वी कैमरा खंगालने, क्राइम सीन का पूरा अच्छे से फॉरेंसिक एविडेंस लेने के बाद हमने इन दोनों को आज अरेस्ट कर लिया है।